यो, what's up guys, कैसे आप सो भी लोग, welcome back to another gameplay video, तो आज हम लोग दुबारा से के लिए जा रहे हैं, GDF5, तो जैसा कि आप सो भी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में, हम लोगों ने diamond casino को bomb लगा के पूरा blast कर दिया था, और साथ ही, अपने सबसे बड़े दुश्मन और होग जादा मुश्किल है, क्योंकि इसकी security ने हमें चारों तरफ से घेर लिया है, बटा वो बत अलग है कि वो लोग हमें घुसके मार नहीं रहे, क्योंकि उन्हें एच्छे से मालूम है, अगर उन लोगों इन्हें मार दे की कोशिश करी, तो हम लोग भी उनके boss Duggan को मार निकलना पड़ेगा, बाकि एक बार इसके बंदों को देखो, हमने कितनी बुरी तरह मार था last day, फिलाल अभी Lester basement में बैठा हुआ है, डगगन बोस को पकड़ के, मुझे भी जल्दी से नीचे चलना चाहिए, क्योंकि Lester एक बढ़िया plan मना रहा है, यहां से निकलने का, त पहले बता होता, तो मैं इसके घर में घुसके, अल्रेडी से मार चुका होता, यह देखो, नीचे basement में इसने अपने लिए इतना बड़ा थ्रेटर बना रहा है, और यहां पर इतनी सारी seats है, पका ही अपने दोस्तों यारों को बुला कि यहां पर पार्टी करता होगा, फिल एक बारी मैं किसी और रूम में चलके चेक कर लेता हूँ, हो सकता है लेस्टर उससे किसी दूसरे रूम में लेकर चला घ्या हो, फिलाल राइट साइड में तो वऩर्श रूम है, एक यह वाला रूम है, जो कि मैंने चेक नहीं करा था और डगग अन बDINGॉस को लेस्टर यह पर लेकर आए बाग एक बारी आप लोग इसकी हालत देखो क्या हो चुकी है लेस्टर तो अपना यहां पर प्लान वगरा बना रहे कि मैं यहां से कैसे बाहर निकलना चाहिए बट मुझे इसके उपर ना बहुत जादा घुसार है और राइट गाइस तो अभी ना मेरी फिला लेस्टर से बात हो चुकी है और लेस्टर कह रहा है कि अभी ना अपना सबसे पहला टास्क यही है कि हमें डगगन बोस को सई सलामत यहां से लेकर बाहर निकलना होगा क्योंकि इसके जितने भी सीक्रेट्स है ना जहां पर इसका सारा का सारा पैसा रखा हुए वो सब को मालूम है ना क्योंकि तो इससे पूछना जरूरी है फिलाल अभी मुझे यहां से बाहर निकलने के लिए लेस्टर का वो जो वीकल था ना जिस वीकल में हम लोग यहां पर आये थे कुछ भी करके वो वीकल में एक बारी बस जाके बैटना है क्योंकि वो पूरा बुलेट बहार आने वाला हूं बडिक्कत किस बात की आपने पास कुछ बॉम है जो कि मैं के ओपर पीछे डालके ब्लास्ट कर दूगा तो आदे से जादा यह लोग तो ऐसी मारे जाएंगे और गाइस अभी ना मुझे या तो यहां से भागना पड़ेगा या फिर यहां से धीरे ध सभी बॉम को ब्लास्ट कर दो एक भी सिचेशन ऐसी नहीं होनी चाहिए कि मैं फस जाओं उसमें बाकि भी मुझे यहां से अंदर भागना चाहिए सारे बॉम ब्लास्ट कर दूगा तो बहुत ज्यादा गलत तभाई हो सकती है बाकि एक बंदा सामने ऐसे आ रहा था इसको मैंने मार दिया है और भी मुझे यहां पर कोई नहीं नसर आ रहा रहा कोई तो जाड़ी के पीचे से छुपके मुझे मानने कोशिश कर रहा है वेट यह बुलेट प्रूफ ग्लास है सारे डगन के घर के दोस पार तो मैं नहीं जा सकता बाकि उत्तीरी बहार बहुत जादे लोग हैं वेट बॉम डाल देता हूं भाई इसी से कुछ ने कुछ होने वाले एक बॉम ट्री पर लगा के इसको ब्लास करता हूं लेट्स को अभी काफी सारे लोग मारे जा चुके हैं अपनी गाड़ी गाइस वो खड़ी है सामने मुझे बस एक बार इस गाड़ी तक कुछ पा रहा हूं क्योंकि मैं जैसे यहां से बाहर निकलूंगा यह लोग मुझे बहुत बुरी तरह मार डालेंगे फिलाल यह जो बुलेट प्रूफ डॉर्स है ना इसका फायदा उठागे मैंने काफी सारे बोडी गाड़्स को मार दिया एक यह वाला गेट है बट सामन करें इन सभी को ब्लास्ट कर देते अभी जितने बंदे में सबसे शायद मारे जा चुके होंगे लेट्स को मैं अपनी गाड़ी तक पहुच चुका हूं अपनी गाड़ी में बिल्कुल भी डैमेज नहीं पहुचा है बटा थोड़ा बहुत दुहां इसमें से निकल तो रह बाग कर आ रहें इदर आ वेड़ा तुने अलके में ले लिया मेरे को तीरी एसी कि तसी निकले आंसे तो अभी जल्दी से इपनी गाड़ी को मैं यहां पर खड़े करता हूं लेस्टर को कॉल करके बाहर बुला लेता हूं और ड्राइट गाइस तो अभी ना फिलाल मैंने जल्दी से लेस्टर को कॉल करके बोल दिया है कि वो बाहर आ जाए और वो फड़ा फट से डगगन बॉस को लेकर आभी गये अभी जल्दी से बस मुझे इन दोनों को गाड़ी में बेठाना है और जहां पर लेस्टर चेलने के लिए बोलेगा उस जगह पे जाके आगे का प्लान कॉंटीन्यू करना है बाकि यहां पर बैठ जाबाई गाड़ी में जल्दी कर अपने पास इतना टाइम नहीं है क्योंकि अब तभाई मचानी है तो चलो गाइस अभी ना फिलाल मैंने डगगन बोस को आगे वाली सीट पे अपने साथ बिठा लिया है और लेसर को प पुलिस वाले को भी मुझे मारना पड़ेगा क्योंकि अपने पास अभी कोई अप्शन नहीं है हमें बस आप चुप-चाप से यहां से एस्केप कर लेना कहरें चुप-चाप वाला एसकेप नहीं हुआ शायद से वो लोग अभी हमारे पीछे आरे हैं बट कोई नहीं लेस हैं जहां पर कोई भी आता जाता नहीं और फिर फड़ा फट लेस्टर से पूस्ते हैं कि अभी हमें किस लोकेशन पर जाना चाहिए जुपने के लिए और राइट गाइस तो भी ना फिलाल लेस्टर कह रहा है कि हमें अपने लॉस एंट वाले सीक्रिट बेस पर ही जाना हो आने वाला हूं खिर आप लोक को याद ही होगा वैसे अपना जो दोस्तों वेट सामने से ट्रेन आ रही है मैं कोई बात नहीं मैं अपनी गाड़ी को रहा हम से लेफ्ट कर लूँगा हां तो मैं यह कह रहा था इसको सेफ रखने का रीजन यह है कि जो अपना दोस्त है उसन है एकदम सेफली मैं इसको वहां पर लेकर जाने वाला हूं अगर रेलवे ट्रैक के थ्रू चलेंगे तो हमें ट्रेन से ही खतरा है बाकि मुझे नहीं लगता यहां पर कोई हमें ध्यान देने वाला है और गाइस शाथ से आप लोगों ने एक चिस नोटिस नहीं करी होगी बड़ वेड मैं आपको दिखाता हूं यह जो अपनी कार है यह पूरी बुलेट प्रूफ है बड़ उनके वेपन इतने ज्यादा पावरफुल थे कि जैसे अपनी गाड़ी आगी गई ना उन्होंने अपनी मिनी गन और आर्पीजी मार के इसका पूरा आगे वाला ग्लास तोड़ दिया था बड़ा अच्छी बात तो यह थी कि लेस्टर ने फड़ा फटशे उन लोग को मार दिया और यहां पर ट्रेन आ चुकी है पीछे वाला यह वाला ग्लास भी पूरा चटका दिया था अगर यह तूटता ना तो लेस्टर के सीधा गोलियां पड़ती और हो से अधिन कुछ भी नी हुआ हम लोग से इ deutsche यह करें लेस्टर और यह चलो साइनली कि अपनी गारी भगाता हूं और यह से शिक्रेट नी आन यह उघनम देशना होगे लेस्टो का सर नहीं भीड़ना चाहिए उपर वो विचारा हमारे सेक्यूरिटी के लिए उपर चड़के बैठो है लेस्टो अभी मुझे दुबार से अपनी गाड़ी को रोड में निकालना है फिर दुबारा से उस गली में अंदर गुषेड देना है लेस्टो किसी ने ने देगा फाइनली हम लोग काफी सारे सिसी टीवी कैमराज में कैच हो गए होंगे बढ़े लेस्टर रहे है अपने साथ यह जहां जाएगा भाई कोई भी सिसी टीवी कैमरा काम नहीं करेगा कोज अपने पास ऐसे से डिवाइस हम लोग कुछ भी कर सकते हैं बठा फाइनिली हम लोग यहां पर पहुत चोके हैं जल्दी से अपनी गाड़ी को यहां पर लगाना है और मुझे गाड़ी भी छुपानी पड़ेगी या तो ब्लास्ट करनी पड़ेगी फिलाल के लिए मैं इसे यहीं पर पाक कर देता हूं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है डगण बोस को अतारते हैं और चलते हैं सीधा सीक्रेट बेस के अंदर चल भाई लैस्टर बहार आजा अब इसको मैं बहार निकालने वाला हूं चलो यह भार निकल तेरी ऐसी की तैसी बहुत हो गया बहुत बदमाश बन रहा था ना इतने दिनों से आजा आजा बाहर आजा गेट बंद कर गाड़ीगा फड़ा फट उट और जल्दी से उपर निगल ले इदर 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 हां मेरे पीचे पीचे आजा बस फड़ा फट उपर चल उपर नहीं चल लेगा ना इदर आ तेरी बहुत की इतना तो मारा भी नहीं जितनी श्लो ही चल के दिखा रहा उट जा नहीं उठेगा भी एक और पड़ेगा फड़ा फट से हमें कोई देरी नीची है चुप चाब उपर चल आज इसको ले जाकर हम लोग जो पीटने वाले है ना ये कभी नहीं भूलेगा क्योंकि आगर इसका सारा का सारा प्रोपर्टी और जितना भी स्कुरस पैस है वो हमें चाहिए लेट्स को तो चलो गाइस फा चल चुका है अभी हम लोग इसको बहुत गलत जगह पे लेकर आ चुके हैं तो बारा उटके एक्टिंग नी करने ठीक है अब चुप चाप यहीं पर बैट अभी लेस्टर को बुलाते हैं वो च्छे से कैसी तैसी करेगा तो चलो गाइस अभी ना फिलाल लेस्टर ने डग जो कि यह डगन बोस को देने वाला है ताकि यह अपने सारे के सारे सीक्रेट्स उगले कि कहां पर इसका पैसा रखा है और इसके वैपन्स वगरा सब कुछ आकिर हमें पता करने हैं बाकि हां लेस्टर ने भी बोला है कि यह काम वो खुद कर लेगा अभी हमें सबसे पहले अपनी दोस्त को मेंस जिसके लिए हमने डगन बोस को पकड़ाया और डामन कसीनो फोड़ा है उसी ने हमें बोला था कि डगन बोस को पकड़ने के बाद वो हमें मूँ मांगी रखम देगा तो उसको जल्दी से कॉल करके बोलते हैं कि डगन बोस हमारे पास है तो चलो डगन बोस को भी जिन्दा पकड़कर लेकर आचुके हैं अब बस इसकी बारी है कि हमें जितना पैसा चाहिए इसने बोला था हमें उतना पैसा ला कर देगा तो इसने हमसे टाइम मांगा है शाम के आठ बजे तक का तो जैसी आठ बजेंगे वैसी हम लोग इसके पास जाने बाले हैं डगण बोस को लेकर बठाँ आठ बचे तक हमें डगण बोस को बस जिंदा रखना है क्यूंकि एकर ये मरा ना तो फिर हमें इस radioactive नहीं देने वाला है क्योंकि इसने डर के मारे ही अपने सारे के सारे सीक्रेट्स हमें बता दिया है बढ़ हाँ उन सीक्रेट्से में जादा कुछ खास जानने को नहीं मिला है क्योंकि यह कह रहा है कि जितना भी पैसा कमाता था नहीं है सारा का सारा अपनी security के उपर लगा दिया करता था अपनी safety के लिए मतलब इसने कुछ भी पैसा save नहीं करा बस हमेश है tanks, बड़े बड़े weapons बड़े बड़े jet plane इन सब में खरीदने में waste कर दिया बढ़ हाँ, एक चीज़ ऐसी है इसकी जो कि हमें बहुत ज़्यादा फायदे मिले जा सकती है means ये कह रहा है कि इसके पास नहीं माइंशाफ्ट है, जहां से ये gold माइंशाफ्ट है और इसका सारा पैसा वहीं से आता है अभी भी, तो बस लेस्टर ने मेरे लिए बाइक निकाली है, और वो कह रहा है कि जल्दी से जाके देख क्या हो, अकिर कारी है, सच बोल रहा है या फिर जूट बोल रहा है, लोकेशन लेस्टर ने हमें दे दिया है काफी ज़्यादा अजीब सी जगह पर है इसकी माइशाफ्ट, मुझे तो इतना पताता कि ऐसे अंडरग्राउंड होती है बहुत ज़्यादा बट इसने जो लोकेशन दिया है वो एक माउंटेन की लोकेशन है इसलिए थोड़ा बहुत डाउट हो रहा है मुझे लग तो रहे कि हमें पागल बना रहा है फिलाल लेस्टर यहीं पर रुकने वाला है हम लोग चलते हैं क्योंकि अगर लेस्टर हमारे साथ आएगा तो फिर भाई दिक्कत हो जाएगे ना यह भाग जाएगा यहां से बढ़ा हम लोग उसे लॉक कर सकते हैं लेकिन फिर भी रिस्क नहीं लेना अभी बस हमें इसे जिंदा रखना है वो सकता है यह खुद को मार भी ले तो वो भी बहुत बड़ी प्रोब्लम है ना अपने लिए फिलाल यह जो बाईक है कि सीडियों से काफी ज़्यादा मस तरीके से उतरती है मुझे तो ऐसा लगता है कि रोड के लिए नहीं सीडि के लिए ही बनी है वैसे हाँ यह सची में उफरोडिंग वाली बाईक ही है लेट्सको इसको लेकर नहीं चाह चुके है जल्दी से अपनी बाईक को यहां से घुमाते है और फड़ा फट से चलते है उस लोकेशन पे जिस लोकेशन पे इसने बताया है कि इसकी माईशाफ्ट है जहां पर लोग इसके लिए गोल्ड माईन करते है अगर वो सही में हुई ना तो सची बता रहा हूँ एक तरीके से अपने लिए बहुत बड़ी लोटरी वाली बात हो जाएगी क्योंकि वहां से हमेशा हमें गोल्ड आता ही रहेगा लेट्स को जल्दी से पहुचते हैं तो अभी फिलाल में अपनी बाइक लिकर डगण बॉस की दी हुई लोकेशन पर पहुचने वाला हूँ और अभी हमें मालूम पढ़ जाएगा कि आखिर डगण बॉस कितना सच बोल रहा है और कितना जूट बोल रहा है फिलाल मुझे तो उसके उपर सही में बहुत जादा डाउट है क्योंकि जहां तक मुझे पता है माइशाफ्ट अंडर्ग्राउंड होती है बहुत जादा डीप जाके लेकिन उसने जो में लोकेशन बताई है वो यार यह आप माउंटेंस देख पा रहे हो यह यहां पर मुझे लगता नहीं कि यार माइशाफ्ट होगी बट वेट इधर यह माउंटेंस शाथ से कट हो रखे है पर यह तो शाथ से रास्ता बनाने के लिए कट करे होंगे पता है नियार क्या इस इन है फिलाल यह जो बाइक आप देख पा रहे हो ना यह नॉर्मल र लेटा या फिर क्या है बठाँ वहां पर कुछ सिक्योरेटी गार्ट से मुझे एक मिनट रूचा मुझे इन अपनी बाइक पहले ऊपर लेकर चलना चाहिए अराम से यहां से मैं एक बारी दूर से देखता हूं आखिरकार क्या सीन है या डगण बहुत सच बोल रहा है या उसकी हालत कराब है उसे पता है जूट बोलेगा तो मारा जाएगा विलाला भी चुप चाप से चलके देखता हूं मेरे पास स्नाइपर है जसके अंदर अडवांस स्कॉप लगा हूँ है तो मैं अराम से जूम करके देख सकता हूं बटा मुझे ध्यान रखना होगा कि सामन मैं ओके तो यही है माइंशाफ्ट जिसको ढूणने के लिए आज मैं यहां पर आया हूं और डगगन बोस ने हमें एकदम सही लोकेशन दिया है और सब कुछ एकदम सच बोल है यहीं से कार्ट बाहर आएंगी शायद से विट इसने और तेरी भाई यह कितने ज्यादा डें दीख भी लिया पाकि यहां पर एक गिवेट यह है एक बंदा जो कि मेरे को मारने के लिए लगा हुआ है निकल दे रही है इसके एडशॉट मैंने मार दिया है और एक बंदा शायद से थोड़ा सा क्लोज आने की कोशिश कर रहा है रहा है बेटा गन तो आपके पास है ही न लोग चलते हैं इस माई शाफ्ट के अंदर और देखते हैं कि आकरकार यहां पर गोल्ड सही में है या फर नहीं फिलाल यह जो गेट है यह लो को रखा है इस प्रोपरिटी इस क्लोज टू दी पब्लिक वेट इसका मेरे पास एक मस्जुगाड है न यह बॉम कब काम आएं और जल्दी से इस माई शाफ्ट के गेट को ब्लास कर देते हैं लेट को गेट ओपन हो चुका है पाई अंदर सही में बहुत ज़्यादा अंधेर है पता नहीं अंदर कुछ बंदे हैं या फिलाल अभी मैं अंदर आ चुका हूं मुझे कुछ नजर नहीं आरा बड़ वेट बाइक की हेडलाइट होन कर लेते हैं अब मुझे सब कुछ नजर आ रहा है कोई ज़्यादा दिक्कत लेने वाली बात नहीं है और बाइक का जो साउंड है ना यहाँ पर बहुत ज़्यादा गोंज रहा है हेलो कोई है बिटा कोई है तो बता तो सीधा मुझ परी बॉम फै रास्ते पर चलते हैं क्योंकि मुझे कोई आइडिया नहीं है आकर यह दोनों यह रास्ते कहां पर जाने वाले हैं बठाँ लेफ्ट वाले रास्ते का रेल ट्रैक काफी ज्यादा खराब है यहाँ पर ठीक हो गया यह जादा बड़ी टैनल बनाई बनाई है खत्तम होने का यहां कोई भाई बुरी आत्मा का साया तो नहीं है अपने आप यह बंद होगी बट ठीक है मैंने वापिस ओन कर लिया जैसी में आगया है अपने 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 यह बंद होगी थी फिलाल अभी मैं काफी जदा आगया चुक हूं एक सिकिन यहां पर एक रास्ता और जा रहे ह यहां पर एक रास्ता सामने जा रहे है एक रास्ता राइट में जा रहा है इससे पहले भी एक रास्ता राइट में गया था यहां पर तो यहां से मुझे कुछ अजीब सी आवाज आ रही है फिलाल सबसे पहले मैं एक टोर्च निकाल लेता हूं क्योंकि यहां पर बहुत ज तो मैं नहीं आ रहा कि मुझे इस वाले रास्ते पर जाना चाहिए या फर नहीं फिलाल हां यहां से अवाज आ रही है पहले अंदर चल के देखते हैं हलकी फिलकी हवा की अवाज भी यार इदर बहुत तेज आ रही है वैसे वैसे अंदर ऐसे लग रहा है जैसे चल रही है बाकी आप लोग इदर देखो किता ज्यादा पुराना पुराना सामान रख हुआ है यह हजारों साल पुरानी है वैसे सामने मुझे डरने की जरूरत नहीं है यहां पर तो यह नॉर्मल वरकर्स हैं जो की बिचारे अपना काम पे लगे में इस माइशाफ्ट को और बहुत ज्यादा खोदने में और और गोल्ड माइन करने में अग ससे परेशान नी करना चाहिए पता चला अभी तो शायद इन्होंने मिर पे मिरे को देखा ही नहीं है यहां पर है स्लीकत जाना आगे एक गेट है जहां से समाना आरहा है और यह सारे के वे जो यो आ पर ऽो और ओपर आ रहे है उर यहां से पहले जाएगा इसमें से पूरा रिवाइन किया जाएगा एसे फिर इसे मिल्ट करके इसे बार बनाए जाएगे यानि कि डगगन बोस सही बोल रहा है अपने को बहुत जादा बढ़िया चीज अभी मिल चुकी है अभी बाइक मोड थे हैं सीधा चलते हैं लेस्टर के पास हम लोग अभी इनको कुछ नहीं कहने वाले क्योंकि यह तो यहां के वरकर्स हैं यह पूरी की पूरी टैनल पूरी माइशाफ डगगन बोस की थी जिसको अब हम लोग कप जाने वाले हैं लेट्स को फिलाल यहां पर एक दूसरा रास्ता भी था ना भाई मैं यह नहीं जाने वाला भी किसी दूसरे रास्ते पर क्योंकि हो सकता है अंदर डगगन बॉस के सिक्योरिटी गार्ड्स पैठे हों जो कि मुझे पकड़ ले वैसे भी जगह काफी ज़्यादा हॉरर सी है प यहां पर कोई बहुत बड़ा गोल्ड का पूरा-पूरा वेहरा उस निकला है या फिर बहुत सारा गोल्ड डगगन वहां पर स्टोर कर रखा हो बठा अभी अपने को इतना तो पता चल चुका है गोल्ड यहां पर माइन हो रहा है और माइन शाफ्ट भी है लेट्स को बाड़ी ना पहले साइड में लगाता हूं यह क्यों कोल कर रहा है मुझे वो भी इतने टाइम बाद इसको क्या काम पढ़ गवेट इससे बात कर लेते हैं पहले और मुझे ना सही में बहुत जादा कंफ्यूस कर दिया इसने अभी क्योंकि इसने मुझे एक बंदे की तो देखके हैरान हो जाओगे शाथ से आप लोगों ने इसको पहचान ही लिया होगा इसको भूलो को कैसे इसी बंदे ने टायमेंड कसीनो ब्लास करवाया डगगन बोस को पकड़वाया और अब यह में हमारी मुझे मांगी रकम भी देने वाला है बट अब आप लोग करवाया और डगगन बोस को भी पकड़ने वाले हम ही है बिग माफिक भाई को लगता है कि कोई ऐसा बंदा आ गया है जो उससे भी उपर है बठा मुझे भी ऐसा लग रहा है अगर हमने डगगन बोस को इसके हां तो मरवा दिया ना तो डगगन बोस की पूरी आर्मी इसकी अगर बास चलते हैं वही बताने वाला है कि अभी हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए बठां बिग माफिया भी जो टिप देता हुँ मैक्सिम्म टाइम सही होते है उसने से मारने के लिए बोला है तो शायद मारना ही इसको बेटर रहेगा बट अंदर चलते पह है फिलाल अभी मैं अपनी बाइक लेकर आ चुका हूं लेस्टर के सीक्रेट बेस में बट वेट मुझे डगण बोस्ट यहां पर कहीं नजर नहीं आ रहा है एक सेकिंड यहां पर कुछ और लोग ब्यां ओ तेरी भाई साब लेस्टर ने उसको सामने उस वाले पिलर में बा फ्रैंक्लीन को बात कर लिया रहा और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है नहीं ज़्ट को उसको मारिंगे तो बट अपने हाथों से नहीं डगण भॉस के हाथो तो लेस्टर का जो प्लैन है वो कुछ इस टाइब का है कि जब हम लोग डगगन बॉस्त को उसके हवाले करने जाएंगे तब हम लोग डगगन बॉस्त की जैकेट में एक बॉम फिट कर देंगे और फिर उस बंदी से पैसे लेकर वापिस आ जाएंगे और साथ ही डगगन में थोड़ा बहुत टाइमची होगा लेकिन उसने हमें आज रात आठ बजे मिलने के लिए बुला है तो भी फटा फट से नहीं उससे कॉल करके बोलता हूं कि हम लोग आज नहीं आ पाएंगे बट कहीं ऐसा नहीं कि इस कॉल के बाद उससे हमारे उपर डाउट हो जाए फिर मना करेगा कल सुबह आने के लिए क्योंकि वो अज रात आठ बजे का टाइम में दे चुका है लेकिन वो तो कह रहा है कि चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं तो अगर आज रात को नहीं आ सकते तो कल सुबह आ जाना बट उसने एक वार्निंग दिये कि जब हम लोग उससे म बोल देता हूं सब कुछ एकदम डन है अब बस इस प्लान के लिए में इसकी जैकेट में बॉम लगाने के लिए और उसको एकदम सेफली उस तक पहुचाने के लिए हमें क्या क्या करना होगा ओकी गाइस तो लेस्टर कह रहा है कि प्लान काफी ज्यादा सिंपल है डगन ब उसको कुछ भी ना हो तो गाइस अभी ना लेस्टर ने हमारे लिए एक बढ़िया से टो ट्रक का जुगाड कर दिया है जिसको लेकर मैं जाने वाला हूं यहां से सीधा स्क्रैप याट पे और वहां से एक पुरानी खटारा कार लेकर आएंगे और वो देकर आएंगे हम ल में हमारी हेल्प करवा दे और में इन में स्कल के दिन यह एक बट्रक दक Campbell आफे को लेकर उस चबोड़ने चाइए फ्यूबार में हुआ है कि बहुत है प्तु सब्सक्रैप से संभालता है तो प्रांक्लीन और अभी फिलाल मैं अपनी गाड़ी लेकर लॉस एंटोस के लॉते स्क्रैप याड़ पर पहुचने वाला हूं बस मुझे आगे वाले कट से अपनी गाड़ी को राइट मोड़ना है यह मारी ड्रिफ्टो ट्रक से और यह हम लोग आगे हैं स्क्रैप याड़ पर वेड मैं इस्क के बाद मुझे कट लेना था एक हैर है तो काफी ज़्यादा छोटा लेकिन पूरे के पूरे लॉस सैंटोस का कबाड यहीं पर आकर एकठा होता है हमें यहां पर एक से बड़कर एक चीज मिल सकते हैं उत्तिरी भाई यह कार किसकी खड़ी है फुल माफिया कार खड़ी कर किया भाई किसी नहीं यहां पर खैर अभी मुझे एक गाड़ी का इंतिसाम करना है जो बस देखने में पावरफुल सी हो और अपने काम आजाए बाकी तो मैं काफी डाइम पहले यहां से गाड़ी लेकर गया था और यह ब्लाक वाली कार कौन सी है यार यह पीछे भी भी है तो गाइस अभी ना फिलाल मैं थोड़ा सा एक बारी आगे चल के देखता हूं क्या पता यहां पर कोई नहीं कोई बड़िया सी गाड़ी खड़ी हो जो कि अपने काम आजाए और में इतनी जादा अच्छी एक्सपेक्टेशन के साथ आया यहां एक नीले के लिए ग यहां पर लेकर चलता हूं यहां पर तो तो ठीरी भाई यह कौन सी सूपरकार दर आई भी यह 1मदिक पतानी कि फ्रार पूरी बलास्त दो गए था साथ किसी एक्सिलेंट में और यह भी स्क्राइब में आ चुकी है बाकि इस तरफ में लेट्स को तो जिस चीज का भी हमें इंतिजार था वो हमें मिल चुकी है शायद से इससे अपना काम हो जाएगा बटां यह गाड़ी भी बहुत ज्यादा बुरी हालत में बटां बैनी किस काम आएगा फिर बहनी इस गाड़ी को अच्छे से मोडिफाय कर देगा फिर गाड़ी बिलकुल ही चूरा हो रखी है लेकिन कोई नहीं यार अभी अपने पास कोई option भी तो नहीं है जल्दी से इस गाड़ी को उठाते हैं और अपने tow truck में लोड कर आकर यहां से लेकर चलत से पहले मैं इसको थोड़ा सा लिफ्ट कर लेता हूं ताकि यह पूरे में scratch ना चोड़ती जाए और वेट मुझे अपने tow truck को ना यहीं से मोड ना था मैं काम करता हूं भाई उससे payment करी आता हूं पता चला वो मेरे को चोड समझके गोलियां बरसा दे मिर पे क्योंकि वैसे का भी नी सीधा मारने लगे दो मिनिट में इसको फ्रैंक्लीन बैट गया ना चल भाई ठीक है मैं फरी में ले जा रहा हूं मैं अच्छा आसा पैसे देने गया था लड़ रहे हैं ओके फाइनली जैसे तरसे करके मैंने अपने tow truck को यहां से मोड के इस गाड़ी को यहां से निकाल लिया है सामने की तरफ में एक बंदा और खड़ा हो बाई मारियो मत मैं मैं पैसे देने जा रहा था तुम्हारी बंदों ने मना कर दे कि ले जो फरी में ले जाओ पैसे हमें चाहिए ही ने लेक्स को फिलाला भी हमें यहां से ज्यादा दूर नी जाना बैनी का जो गराज है वह भी काफी ज़्यादा पास में है तो जल्दी से चल के इस गाड़ी को वहीं पर छोड़ देते हैं तो चलो गाइस फाइनली मैं इस गाड़ी को लेकर बैनी के गराज में पहुचने वाला हूं मुझे तो यहीं समझा रहा कि आकिर कारी यह गाड़ी कॉन सी है देखने में रेंज रोवर जैसी लग रही है बठां काफी जादा ठूटी-फूटी सी है तो यह सही से समझ नहीं और लेट्स गो हम लोग पैनी की गराज पर पहुच गया और बैनी ऑल्रेडी हमारा यहां पर वेट कर रहा है क्योंकि मैंने उसे कॉल करकर बता दिया था मै करने के लिए मैं वाली गाड़ी में बैटता हूं और भी हम लोग कहीं और नहीं जाने वाले हम् iztro की hacker के पास क्योंकि उससे हमें लेकल पर नाने वाले नोग आख को वो भी उसकी ज Changchke Dul ताकि किसी को देख के भी ना पता चले कि हम लोग ने से एक बॉम पे नारक है, जो बॉम पूरी गदर तभाई कर सकता है, खर अभी ज़्यादा बाते नहीं कर रही है, और मैं थोड़ा सा बातों ही बातों में गलाच जा रहा हूँ, मुझे इस डिरेक्शन में जाना है, जहा काफी सारे railway track है, बढ़ा मुझे इतना बता है, उसका जो base actually, उसका कोई secret base नहीं है, वो एक trailer में रहती है, और हम उसके trailer में अलड़ी एक दोबारी पहले आये वे हैं, और finally मुझे वो जगाह मिल गई, let's go, अभी जल्दी से पनी गाड़ी लेकर यही पर चलते हूँ, और फ देखो कि Lester की वो hacker friend ने इस जगह को कितने जादा बड़िया तरीके से बना रखा है, car repairing से लेकर weapon crafting तक सब कुछ हो यही पर करती है, plus hacking बगारा और रहना बहना भी, शायद से इसे truck के अंदर है उसका, यह घड़ी यहाँ पर, और wait, यह जो पीछे पढ़ा हुआ था, ओ ते जाएंगे यार, इसको यह एक बारी लोक हो गई तो उतरेगी नहीं बिना bomb blast होए, okay guys, तो अभी मेरी फिलाल उससे बात हो चुकी है, और इस ताइम वो चली गई है, bomb का final setup करने के लिए, means bomb को activate करने के लिए, कि आखिर वो जो bomb है, वो कितने बजे blast होने वाला है, फिलाल आ हमें 8 बजे मिलने के लिए बुलाया है, और 8 बजे अगर हम लोग यहां से निकलेंगे, तो 9 बजे तक उसके पास पहुचेंगे, प्लस हमें वहां से वापिस भी आ जाना है, क्योंकि bomb blast हो और हम लोग भी वहीं पर होए, तो बहुत बड़ी problem हो जाएगी, और तीसरी चीज इस अभी फिलाल मैं बाहर आ चुका हूँ ट्रेलर से, बट एक सेकेंड, जब मैं अंदर किया था, तो बहुत तेस धूप निकल रही थी, और अभी यह आदे घंटे में मौसम को क्या होगा, पता है फिलाल अभी बहुत जादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि जैकेट हमें म बहुत बड़ा गर क्या, बहुत बड़ी बिल्डिंग भी खरी सकते है, फिलाल अभी बड़े अपने बात में देखेंगे, फिलाल अभी जल्दी से पहुत थे हैं, लेस्टो के पास क्योंकि मैं नी चाहता यह प्लैन कुछ भी करके फेल, जिस रस्तो से आये हैं, उसी रस् रहा है कि भास अब थोड़ी दीर में बहुत तेज बारिश होने वाली है तो गाइस जैसा कि मैंने कहा था कि थोड़ी देर में लगता है बहुत जोरों की बारिश होने वाली है और यह देख लो बाई क्या हाल हो चुका हैं lows भी ज़ल 시청 लोग अपनी गाड़ी लेकर पहुचते हैं लेस्टर के पास और भाई बारीश हैसी हो जी कि अगर मैंने गाड़ी तेज चलाई तो फिर ये स्लिप होईगी और मैं कहीं न कहीं जाके बहुत ज़्यादा बुरी थरा ठुकने वाला हूँ और अल्रेडी में एक जगा जाने की आदत जादा पढ़ गी है ये चुपने के चक्कर में बढ़ा फाइनली हम लोग पहुच चुके हैं सीधा लेस्टर के पास जल्दी से अपनी गाड़ी को यही पर पार्क करते हैं उतरते हैं और चलते हैं ये जो ब्रीफ केस है इसको लिकर लेस्टर के पास अभी सच्ची में इस ब्रीफ केस में ही अपनी पूरी जान बच्ची है मतलब ये ब्रीफ केस अपने सारे काम करा सकता है डगगन बोस को भी मार सकता है और साथ ही अपने दूसरे दुश्मन को भी खतम कर सकता है बहुत वे वैसे वो दुश्मन नी है वो दोस्ती है तो चलो गाईस अभी फिलाल ये जो ब्रीफ केस है मैंने इस टेबल पर रख दिया है और डगन बोस को प्यास लग रहे थी इसलिए लेस्टर ने उसको एक ड्रिंक पीने के लिए दिया है लेकिन उसने इस ड्रिंक में कुछ ऐसा मिला दिया है जिसको पीने के बाद डगन बोस भियोश हो जाएगा और हम लोग इसको ये जैकेट पिना डालेंगे विलाल डगन बोस यहां पर भियोश हो गया है और फ्रैंकिलिन ने इसका वीडियो भी बना लिया है भाई इसका तो आपने अभी गलती सीन कर डाला यहां पर बहुत ज्यादा अभी जो प्रीफ केस में जैकेट है हम डगण वह उसके पना देगे बॉम प्लांट हो जाएगा और इसको पता भी नहीं चलेगा इसने भी ट्रैवर बोला ना एक सिकिंड मुझे भी ऐसा लगा कि जैसे इसने भाई अभी ट्रैवर बोला यह वहां पर ज लेस्टर ने मारा कि भाई साब लेस्टर ने फ्रैंकलिन गदबूरा सर फाड़ दिया बट ऐसा उसने क्यों करा मेरे को समय नहीं आ रहा यार फ्रैंकलिन को तो हमने यहां पर अपने काम के लिए बुलाया था ना क्योंकि कल के दिन वह हमारे साथ जाने वाला था डगण ब बोस को जैकेट पिनानी है बटा उससे पहले मैं से बात पूछने वालों आकर सीन क्या है गाइस लेस्टर कह रहा है कि इसने फ्रैंकलिन को इसले मारा है क्योंकि फ्रैंकलिन ने अपना सारा का सारा प्लैन खराब कर दिया है मेंस जब हम लोगों इन्हें डगण बोस को भी यही कह रहा है कि अगर ट्रैवर को पता चल गया हम लोग इस बेस में बैठे वे हैं तो वो अपनी पूरी फोर्स लेकर खेर पूरी फोर्स ने ट्रैवर तो ऐसा बंदा है वो केला ही आ जाएगा वो यहां पर आएगा और हमें मार बीट के डगण बोस को छुड़ा कर ले जाएगा जोगी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए फिलाल अभी लेस्टर ने मुझे बोला कि तुम यहां से दिकत वाली बात नहीं इतनी जल्दी उससे नहीं पता चलने वाला क्योंकि फ्रैंक लिंट शाथी बात नहीं बता पाया है क्योंकि लेस्टर को जैसी पता चला ट्राइफर को पॉल करने का लेस्टरों बाहकता हुआ गया उसके मूँ पे बेस्बूल बैट उसने बजा दिया फिलाल अभी मैं गाड़ी लेकर जाने वाला हूं अपने घर पे लेस्टरों ने बोला है कि तुम अपने घर पे जाके रेस्ट करो अपने कपड़े वक्ड़े और अराम से भाई सब एक सिकिंड एक यह गाडी को क्या हो गया भाई हेलो कि फिसल कैसे री है काड़ी इतनी चादा वे डियार एक बारम करता हूं बता नियार इस गाडी के टायर इतने जादा क्यों हो रहे हैं बाई रेट्स ईट गो फिलाल अभी गाडी मैने मोड दिये और आप लोगों ने देख लिया होगा इतने से मही गाड़ी पूरी 180 ड्रिफ्ट मार गए बाकि यहां मुझे मालूम है कि इस टाइम पे रोड पूरे भीग रखे हैं इसलिए स्लाइड हो रहे हैं टायर्स लेकिन इस गाड़ी के कुछ जादा ही स्लाइड हो रहे हैं बाकी ग प्रूफ उसने वो गाड़ी बना दियोगी और उसी गाड़ी में हम लोग बिठा के डगन बॉस को लेकर जाने वाले हैं साथ ही डगन बॉस को जो जैकेट है वो लेस्टर पे ना देगा और फ्रैंक्लिन के लिए डॉक्टर का भी इंतिजाम कर देगा क्योंकि हम लोग नह चलते हैं अंदर बहुत तीज बारिश हो रही है आज के दिन पता नहीं क्या ही कुम से बादल आगे हैं लोस सैंटोस पे कुछ नहीं समझा रहा है कल तक मस्त दूप निकली थी और आज तो बारिश रुकने का नाम नहीं ले दी है फिलाल अभी जल्दी से जलके कपड़े बड़ी ऐसे कपड़े बहनते हैं कुछ वैसे अभी कपड़े बदलने की क्या चुरू होता है जाना तो मैं कल सुबह है ना तो कल सुबही कपड़े बदलेंगे फिलाल अभी जल्दी से सो जाते हैं क्योंकि कल सुबह बहुत जल्दी उठना है तो अभी फिलाल मैं सो कर पहन लिया है और इस पे वाली glasses कैसे लग रहे है मुझे comments में जाके जरूर बताना भाई बिल्कुल ना थोड़ी कुछ जाद ही gentleman वाली look आ रही है Michael की let's go भी जल्दी से मैं आ चुका हूं नीचे बैनी को मैंने phone करके बोला था कि वो साड़ी चे बज़े मेरे घर पर पहुच ओ तेरी भाई साब ये गाड़ी लेकर तो आ चुका है पर कुछ जादा ही खतरनाक तरीके से entry नहीं कर भाई इसने पूरी क्या drift मारी है और गाड़ी देखो भाई इस बंदे ने एक number modify कर रही है यही चीज मेरे को चाहिए थी लेट्स को तो चल भाई भाई भारा फड़ा फट से गाड़ी भी लगे हाँ टेस्ट कर ली जाए क्योंकि भाई हम लोग इसके अंदर डगगन बॉस को लेकर जाने वाले है तो इस गाड़ी में कोई भी कमी नहीं होनी चीए वैसे देखके ही पता चल लायार गाड़ी फुली आर्मर्ड है हम लोगों ने इसको कार कैसी ले जाकर दी थी और इसने कार को कितना ज्यादा तकड़ा मॉडिफाय कर दिया है और मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे यह जो टायर है यह भी इसने बुलेट प्रूफ बना दिय है और फिर चलते हैं सीधा लेस्टर के पास क्योंकि उस वहीं से डगगन बोस हमारी गाड़ी में आके बैठेगा तो चलो गाईस अभी फिलाल मैंने अपने सारे के सारे वेपन से निकाल दी है वैसे निकाले निकाले पड़ रहे हैं बट क्या ही करे उस बंदे नहीं में ब मैंने इस गाड़ी से ले जाकर किसी के टक्कर मार दीना तो उसकी कार तो वहीं सही में बहुत बुरी तरह पलटी जाएगी क्योंकि अपनी गाड़ी को यह चूटी मूटी कारी फुली आर्मर्ड है फुली आर्मर्ड कार है लेट्स को जल्दी से पोस्टे हैं लेस्टर के पास ओके गाइस तो फाइनली मैं अपनी गाड़ी को लेकर उस लोकेशन पर पहुचने वाला हूं जहां से मुझे डगन बॉस को अपनी गाड़ी में पिक करना है और इसको लेकर जाना है उस आइलेंड के लिए जल्दी से आगे गाड़ी में बैट लेस्टर ने भी इसकी बाद बॉम ब्लास कर देना है लेसे गाइस अभी जिस जगह पे मैं डगन बॉस को लेकर जा रहो ना वो जगह सची में बहुत जादा दूर है आप लोग यह लगा लोग कि अभी मैं डेजर्ट तक पहुच चुका हूं लेकर अभी सिर्फर सिर्फ आदा ही रस्ता कवर हु तो करेक्ट दस बजे यह बॉम ब्लास हो जाएगा और अपने लेने के देने पढ़ जाएंगे स्की मैं इसकी गोली किसने वेट यह ट्रैवर है क्या भाई साब इसको हमारी एक्जेक्ट लोकेशन कैसे पता चली यार यह फ्रैंक्लीन की वजए से हुआ है सब कुछ उसी न इसको कॉल करके बताया था और ट्रैवर ने हमें धूर निकाला मुझे भी जल्दी से जल्दी ना लेस्टर को कॉल करना पड़ेगा वरना बहुत ही ज्यादा गलत सीन हो जाएगा ट्रैवर हाथ दोके मारे पीछे पढ़ चुका उसको लग रहा है मैं सामने चला नहीं उसक मेरा बाइक लेकर मेरे पीछे या गया मुझे लग रहा था कि इसलीना घाल रागीन मेरे को मनत लॉसके पचाना हmost भाई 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 वेट इसको वैसे मालूम तो हो गई डगण बोस को लेकर जा रहे हैं हम लोग बाकि हां मुझे भी जल्दी से न अपने आपको और अपनी गाड़ी को एक सेफ लोकेशन पर पुचाना है जहां पर ट्रैवर ना आप है मुझे उसकी गाड़ी सामने तो नजर आ रही है भाई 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 वो बहुत तेज चला रहा है अपनी बाईक और वो कुछ सेकिंड में यहां पर पहुच पहुचता चोड़ो भाई पहुच भी कि मेरे बोलने से पहले आ जा रहा है इधर आती टू वण लेट्स को अभी यार इसकी किस्मत कितनी अच्छी थे मेरी गाड़ी पीछे टक गई वेट यार वेट यह यह मरेगा नहीं उल्टा मिरको ऐसा लग रहा कि मार के जाएगा अपने पास कोई भी गन नहीं है बहुत जादा गलत सहीं हो सकता है अपनी गाड़ी जैस बड मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे ट्रैवर अभी भी मेरे पीछे आ गया है गाड़ी पलड़ गया और ट्रैवर अपनी गाड़ी लेकर सामने से आरा मुझे फटाफट यहां से निकलना होगा उसकी बाइक मैने आते वे देख लिए है ठीक है यहां पर सकता हूं इससे बड़ थोड़ा सा टाइम चाहिए यार मतलब यह तुरंत ही भाग कर आ जा रहा है मेरे पीछे यह जगा काफी जदा सही लग रही है इसको भाई कुटे भी पीछे बड़ेंगे क्या आप वेट यहां पर थोड़ी दिर अपनी गाड़ी चुपा लेता हूं इतनी जादा पाउरफुल कार होने के बाद में इतनी बुरी तरह ठुकी कि मैं बस भाई भी भिड़ते भिड़ते मरा हूं मेरको बस डर यह लग रहा है कि कहीं वो पीछे पीछे आना रहा हूं डगन बहुस तो भीचा रहा चुपचा अपनी गाड़ी में बैठा हुआ है पर मुझे ट्रैवर अभी वेट ट्रैवर सामने खड़ा हूँ इधर आती है यह सी की तैसी अभी मैं इसको उड़ाने ही वाला हूँ अब बोल बेटा फालतू गाइस देखो भी ना मुझे कुछ नहीं समझा रहा कि मुझे क्या करना चाहिए मेरा बिलकुल मैं नहीं कि मैं ट्रैवर के ओपर अपनी गाड़ी चड़ा के से मार डालो बठा अगर मैं ऐसा नहीं करता हूँ तो यह आगे आकर हमें दुबारा से प्रॉब्लम देगा और अगर एक बार को मैं इसको छोड़ भी देता हूँ ना तो फिर यह डगगन बोस को बचा के कर के लेगा भाई उ उसके गाड़ को इस नहीं आपर पहले से लगा रहा गाता गाइस दिखो अभी ना मुझे जल्दी से जल्दी लेस्टर को कॉल करना चाहिए वरना मुझे तो ऐसा लगता है कि जैसे यह लोग मुझे सही में मारी डालेंगे फिलाल ट्रैवर ट्रैवर गाड़ी लेके चला और ट्रैवर भी अपनी गाड़ी लेकर भाग गया है जिसमें डगगन बॉस और वो बॉम था यार अभी डगगन बॉस को मारने चले थे और ट्रैवर की जान बचानी पढ़ रहे है फिलाल सामने से एक ट्रेन आ रही है मुझे बाई साब मैं जांप मारके साइड गिर चु है क्योंकि अगर मैं एक बारी ट्रेन के एंजिन तक पहुच जाओंगा तो मैं इस ट्रेन को हाई जैक करने के बाद मैं इसकी स्पीड बढ़ा कर ट्रैवर तक पहुच सकता हूं क्योंकि मुझे नहीं लगता कि अभी वो लोग जादा आगे तक जा पायोंगे फिलाल सामने मुझे एक बंदा बैठा वो नजर आ रहा है और इसके पास तो काफी सारी वैपन्स में तीरी ऐसी की तसी निकल यहां से अपने पास अभी बहुत साही वैपन्स का जुगार हो चुका है लेकिन यह बंदा भाई मुझे पीटने वाला मुझे ऐसा लग रहा है पैसकी निकल यहां सो तू मारेगा गया में मोटे चलती ही रही है सी की तसी फिलाल अभी मैंने इसको मारके डाउन कर दिया है यहां पर बहुत सारे वैपन्स पड़े है यह भी मैं आकी लेता हूं ओके गाइस तो फाइनली मैं ट्रेन के एंजिन तक पहुच चुका हूं बस अब मुझे इस एंजिन में जाना है और फटाफट से से हाई जैक करके इसकी स्पीड बढ़ानी है लेट्स को अभी इसकी स्पीड चल रही है 45 46 47 48 बढ़ा इसको मैं बहुत जादा तेज करने वाला हूं क्योंकि मुझे कुछ भी करके अभी ट्रैवर तक पहुचना है वेपन्स अपने तेज नहीं चल पारी क्योंकि इसका आगे से बहुत बुरी वाला अक्सिडेंट हो गया है इनको मैंने ओवर टेक कर दिया है जहां तक मुझे लगता है यह अपनी गाड़ी लेकर सामने कोई आने वाले हैं मैं पहले से वहां पर जाकर खड़े हो जाता हूं लेट्स गो ले ट्रेवर अभी बस यहीं पर आने वाला है और मुझे कुछ ऐसा इंतिजाम करके रखना है लेट्स को अभी मैं ट्रेन से उतर सकता हूं और कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी ओके ट्रेन अपना लीवर उसका ओन है और वो चलती जा रही है मिरे को वैपन्स मिल गए थे म मैं फड़ा फड़ से कि स्टिकी बॉम निकालता हूं और यह वाला जो रास्ता है ना इस रस्ते पर लगा दूँगा क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ट्रेवर अपनी गाड़ी लेकर यहीं कहीं से जाने वाला है खैर उसकी गाड़ी सामने से आगए मुझे ऊपर न लेवर हो मुझे देख लेगा गाइस तो ट्रेवर अभी बस अपनी गाड़ी लेकर यहां पर आने ही वाला है मुझे उस वेपन क्रेट में से स्टिकी बॉम्स और M416 मिल गए थे जल्दी से मैं इस जगा के ऊपर चड़ता हूं और यहां पर कुछ स्टिकी बॉम्स ड्रॉप कर द यूग नहीं जेल पाएंगे और जैसा कि मैंने सूचा था वैसी हुआ ट्रावर भाई उसका जो हैड है वह स्टेरिंग में भिड़ गया है जटके से और शायद से अभी वह बिहोश हो चुका है क्योंकि मारने का प्लान मेरा उसको शूरू से ही नहीं तो नहीं लेट्स को इसको पूरा मामला क्लियर है जल्दी से ट्रैवर को गाड़ी से बाहर निकालते हैं फाइनली भाई अभी हमारे हाथ आगया मैं इसको यहीं बीच रोड में छोड़ने वाला एंबुलेंस इस उठाकर ले जाएगी मुझे इन अपनी गाड़ी को लेकर अभी जल्दी से जल बहुत बहुत गलत होने वाला है कि काफी जदा पास आ चुका हूं ऑकी गाईस तो फाइनली मैं अपनी गाड़ी लेकर उस लोकेशन पर पहुंचने वाला हूं जहां पर रिच्मैन के बॉड़ी गाड़ समय पेक करने हैं लेट्स को भाई साब यहां तक पहुंचने में कि फिट फिट मुझे वैपन स्वापिस रखने होंगे फिलाल यह डगण बहुत से एक सिकिन डगण बहुत क्या कर रहा यह सूग गाड़ी में बैठे बैठे ओ नहीं जब बोम फोड़ा था तो इसके भी जटका लगा होगा चल बाई चलो है डगण भार निकल भोत हो गया तेर इदर है लो भाई है इदर है रस्ता इदर इदर से मेरे पीछे वहां पता नहीं कहां जा रहा है पानी में कूदने के लिए तो अभी मैंने इसको प्यार से समझा दिया है कि अगर अब धीरे चलने की एक्टिंग करेगा ना तो ऐसा मुक्खा महरूं सिधा पानी में जाकी गिरेगा बाकी एक बार आप लोग इस जान से देखो कि इन लोगों ने हमारे लिए यह लक्शिरी यॉट बेजिया जिसमें डगगन बॉस आगे वाली साइट पर बैट चुका है पीछे हम बैट गए है और यह बंदा इसी की तुरू हमें उसके आईलेंड पर लेकर जाने सब नहीं आ रहा है जल्दी पुचा दिए लेट हुए ना मैं पानी में कूछ जाएंगो क्योंकि डगगन बॉस का बॉम ब्लास्ट हो जाएगा तो बस यह जल्दी से पुचा दे अपना सारा काम होई जाना है बाकी सब ओके है और राइट गाइस तो फाइनली हम लोग इस याट में बैट कर उसके आईलेंड पर पहुचने वाले हैं और इसका यह जो बॉडी गार्ड है वो इसको बहुत जादा स्लोली ड्राइब कर रहा है पता नहीं क्यों भाई नहीं होगा एक्सिरेंट यार ते चला ले इसको बागे मुझे लग रहा था कि इसने यहां पर को दस से पंदरा मिनट है मुझे जल्दी से उससे पैसे लेकर यहां से निकलना होगा गाइस आज हम लोग यह आकरी बार देख रहे हैं डगगन बॉस को रिच मैन की बाउंसर ने आते ही M249 से सीधर इसके मत्थे पे एम रख दिया है खैर अभी अपने पास जादा टाइम न निकलना है कहां पर है ओके तो यहां पर बैठा हुए जल्दी से चलके इससे बात करते हैं और देखते हैं कि रहे कितने पैसे हमें देने वाला है ओल राइट गाइस तो अभी ना मेरी से आकरी बार बात हो चुकी है इसने मुझे दो ब्रीफ केस दी है और यह कह रहा है कि ऐसे से तुम घर पे जाके खोलना इसके इंदर तुमारी लिए बहुत कुछ है कहीं हमें पागल ना बना दे पता चला घर जाके इसके इंदर नकली नोट नकली गोल्ड नकली डामेंड्स निकलने है फिलाला भी उससे फरक नहीं पड़ता पहले अपनी जान बचानी है पा मैं यॉट से वापिस नहीं जाने वाला जब मैं यहां पर आरता मैंने इदर एक हैलिकॉप्टर देख लिया था लेट्स को इसी के हैलिकॉप्टर को चुरा के भी भागता हूं को नहीं मुझे रोकने वाला है क्या ही रोक लेंगे भाई पान से चे मिनट में यह सब खुद सब्सक्राइब बंद होते रहेंगे जितनी जल्दी दूर चाहूंगा उतना ही ज़्यादा मैं सेफ रह पाऊंगा लेट्स को तो चलो गाइस अभी फिलाल में उस जगह से काफी ज़्यादा दूर आ चुका हूं टाइम भी पूरे करेक्ट दस बजने वाले हैं ओ बाई साह यह कितनो ज़्यादा कदरनाक ब्लास था लेट्स को इसी के साथ डगन बोस और रिच मैन का एंड हो चुका है और अभी हम लोग भी चुप चाप से निकल लेते हैं वापिस से लोस एंटोस बिग माफिय के भाई को और लेस्रो को यह गुड ने उस जल्दी से जल्दी जानी है फ्रैंक्लिन और ट्रैवर को भी पकड़ कर सबक सिखाने कि पता नियार वो इतनी जल्दी दूसरों बंदों के साथ कैसे पोस्ट जाते हैं ठीक है जो भी है फिलाल अभी बिग माफिय का भाई लोस सेंटोस आने वाले तो अभी फुल पार्टी शार्टी चलने वा जल्दी से लाइक का बटन दबा की गोल कंप्लेट कर दो जो भी चैनल पी नियू है चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे कॉमेंट्स में जाके जरू बताना कि आपको इस वीडियो कैसी लगी और हाँ वो जो में गोल्ड माइन में लिए उसका में क्या करना चाहिए वो कॉमेंट्स में जाके जरू बताना बाकी आज किस वीडियो में मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए गुर्ड